परी बेटा, अभी तक तुम इस कमरे में बैठी हो, चलो मेरे साथ बाहर सोने।
परी बाहर क्यों सोएगी? हमारा कमरा है ना।
हमारा नहीं, सिर्फ तुम्हारा। मैं तुमसे परेशान हूँ, और जब मैं इस कमरे में नहीं रहती तो मेरी बेटी क्यों रहे? इनफैक्ट मैं और मेरी बेटी इस घर में ही क्यों हैं?
और तो ठीक है, अगर तुम मुझे छोड़ना चाहती हो तो छोड़ दो और मेरा घर भी छोड़ देना, पर मेरी बेटी मुझे दे देना।
मैंने उसे जन्म दिया है और मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी एक ऐसे आदमी के साथ रहे जिसे अपनी शराब और सिर्फ अपने काम से मतलब हो, जो उसके लिए कभी वक्त ही ना निकाल पाए। मैंने अपनी जिंदगी के दस साल तुम्हारे साथ ये बिताकर गुजार लिए कि कभी तो तुम मुझे समझोगे, समय दोगे, पर तुम्हारे पास कभी मेरे लिए समय ही नहीं निकला।
कैसे समय दूं मैं तुम्हें? जब मेरे पास समय होता है उस समय तुम अपनी उस घटिया जॉब में बिजी रहती हो। अरे पैसे की कमी है क्या मेरे पास? क्यों नहीं छोड़ देती अपनी उस घटिया सी नौकरी को? और वैसे भी किसी की नौकरी करके तुम मेरे बच्चे को नहीं पाल सकती। और एक बात, कुछ पार्टी ऐसी होती है जिनके साथ उठना बैठना होता है, और अगर कभी-कभी थोड़ी सी शराब पी लेता हूँ तो वो मेरी मजबूरी होती है। तुम ऐसे मत जताया करो जैसे मैं कोई नशेड़ी हूँ, और ये सब मैं हमारे लिए ही करता हूँ।
निशा बस विक्रम का साथ और उसका प्यार चाहती थी, पर विक्रम अपने काम और दोस्ती यारी में इतना बिजी था कि ना वो अपनी बीवी को समय देता और ना ही अपनी सात साल की बेटी परी को। परी अपने पापा के प्यार के लिए तरस रही थी, तो वहीं निशा और विक्रम की लड़ाई धीरे धीरे बढ़ने लगती है और आज लड़ाई इस हद तक पहुंच जाती है कि वो दोनों एक दूसरे से अलग होने की बातें करते हैं। अपनी गलतियों को छुपाने के लिए प्लीज ये झूठ मत कहो कि तुम जो कुछ कर रहे हो हमारे लिए कर रहे हो, क्योंकि तुम जो भी करते हो ना उससे हम खुश नहीं हैं, और ये सब कुछ तुम हमारे लिए नहीं अपने लिए कर रहे हो, और इसलिए अब मेरा इस घर में तुम्हारे साथ रहने का दिल ही नहीं करता। दम घुटता है यहाँ मेरा।
मेरा भी दम घुटने लगा है रोज की तुम्हारी इस फिजूल की बातों से।
हाँ तो फिर ठीक है ना, हम अलग हो जाते हैं, तुम अपने रास्ते मैं अपने रास्ते। चलो परी बेटा, अब से तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे साथ रहोगी। इतना बोलकर निशा परी को खींच कर ले जाने लगती है, पर तभी विक्रम परी को रोक लेता है। अपने माता पिता के बीच की लड़ाई देखकर परी डर जाती है। अब इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं और निशा और विक्रम कोर्ट में अपने डिवोर्स की एप्लीकेशन डाल देते हैं, जहां दोनों परी को अपनी कस्टडी में लेने के लिए पूरा जोर लगा रहे थे।
देखिए वकील जी, मेरा उस औरत से अब कोई रिश्ता नहीं है। आप जल्द से जल्द हमारा डिवोर्स करवाओ और मेरी बेटी की कस्टडी मुझे दिलवाओ। मेरी बेटी मेरे साथ रहेगी, ना कि उस घटिया औरत के साथ।
मैं कल कोर्ट में पूरी कोशिश करूंगा कि परी की कस्टडी तुम्हें ही मिले, पर जज साहब एक बार उस बच्चे से उसकी राय ज़रूर पूछेंगे, और अगर परी ने अपनी माँ के साथ रहने का फैसला कर लिया तो फिर मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा।
मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। जब तक केस रफा दफा नहीं हो जाता, इस घर से ना तो मेरी बेटी जाएगी और ना ही निशा।
विक्रम अपनी बेटी के लिए कुछ भी कर सकता था, इसलिए वो निशा को भी घर छोड़कर नहीं जाने देता और उसे जैसे तैसे रोक लेता है। विक्रम और निशा के डाइवोर्स की बात आगे चल रही थी। कुछ ही दिनों में दोनों को कोर्ट जाना था, पर उससे पहले विक्रम के पास उसकी माँ का फोन आता है।
मेरे बच्चे, तू तो शहर जाकर भूल ही गया अपनी माँ को। पहले तो बहू फोन भी कर लेती थी, पर कुछ दिनों से उसने भी फोन करना बंद कर दिया है। मुझ बूढ़ी औरत के पास ज्यादा समय नहीं है। मैं सोच रही थी अपनी बहू, बेटे और पोती से मिल लूं। वो तेरे दूर के काका जी ना शहर आ रहे हैं, तो मैं भी उन्हीं के साथ आ रही हूँ। तू मुझे स्टेशन पर लेने आ जाना। मैं अपनी बची कुची जिंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहती हूँ।
माँ, तुम ऐसा क्यों बोलती हो? तुम्हें कुछ नहीं होगा। अरे अभी तो तुम्हारी बहुत लंबी उम्र है और मैं हर महीने पैसे तो भिजवा रहा हूँ इलाज के लिए, फिर यहाँ क्यों आना?
बेटा, ये मेरी आखिरी ख्वाहिश है कि मरने से पहले मैं अपना कुछ समय अपनी बहू, बेटे और पोती के साथ बिताऊं और उनका हंसता खिलता परिवार देख सकूं।
जब विक्रम को ये पता चलता है कि उसकी माँ की आखिरी ख्वाहिश उसका बसता हुआ घर है, तो वो अपनी माँ को कुछ नहीं बता पाता और निशा के पास जाकर हाथ जोड़कर कहता है,
मैं जानता हूँ कि तुम मुझे अब नहीं झेल पा रही हो, पर मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ। कल माँ आ रही है और जब तक माँ है तब तक इस घर में पहले की तरह रह लो। मैं अपने सामने अपनी माँ को मरता नहीं देख सकता। अगर उन्हें पता चला कि हम अलग हो रहे हैं तो प्लीज़, जब तक माँ यहाँ है छोटा सा नाटक कर लो, उन्हें कुछ पता नहीं चलना चाहिए।
मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ। मैं किसी और के किए की सज़ा किसी और को नहीं देती। और अगर माँ जी तुम्हारी माँ है तो मेरी सास है। उन्होंने मुझे माँ से भी बढ़कर प्यार दिया है। मैं उनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। फिर कुछ दिन का नाटक किया है। विक्रम के कहने पर निशा मान जाती है। अगले दिन जब उषा घर आती है तो विक्रम और निशा पहले की तरह अपनी माँ के सामने हंसी खुशी रहते हैं, पर उन दोनों के बीच का मनमुटाव कहीं ना कहीं उषा को नजर आ जाता है। ऐसे ही एक दिन जब पूरा परिवार साथ में खाना खा रहा था।
पापा, आपको पता है आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप दोनों आपस में लड़ भी नहीं रहे। कितने सालों बाद हम एक साथ आज खाना खा रहे हैं। दादी, आपको पता है?
परी बेटा, <laughs> दादी बहुत थक गई है और उनकी तबीयत भी खराब है ना, उन्हें आराम करने दो, बाकी की बातें कल करना।
हाँ परी बेटा, जब तक हम कमरे में चलकर सोते हैं मम्मा भी आ जाएगी। अब सही कहा ना मैंने निशा, तुम आ जाओगी ना?
इतना बोलकर विक्रम परी को लेकर अपने साथ जाता है। निशा सास को दवाई देकर हॉल में जाकर सो जाती है और जब उषा इस बारे में उससे पूछती है तो निशा बहाना मार देती है। अपने बेटे और बहू के बीच की दूरियां देखकर उषा को एहसास हो जाता है कि उनके बेटे बहू के बीच में कुछ तो सही नहीं चल रहा और इसलिए वो आसपास के लोगों से पूछताछ करती है। पूछताछ करने पर उसे पता चलता है कि उसके बेटे और बहू अलग होना चाहते हैं। ये सुनकर तो मानो जैसे उषा के ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ता है।
मेरे बेटे बहू अलग होना चाहते हैं, इतनी बड़ी बात हो गई और मुझे पता भी नहीं चली। मैं अपने बेटे बहू को अलग नहीं होने दे सकती। मुझे कुछ भी करना पड़े पर मैं उनकी गृहस्थी उजड़ने नहीं दूंगी।
उषा को जैसे ही सच्चाई का पता चलता है वो अपने बेटे बहू को एक करने में लग जाती है।
ये क्या बेटा, तू तो बस अपने बिजनेस में लगा रहता है, कभी इस पार्टी से मिलता है कभी उस पार्टी से। अरे कभी अपनी माँ बीवी बच्चों को किसी पार्टी में लेकर गया क्या? थोड़ा टाइम घर में भी दे, बहू को भी अच्छा लगेगा और परी को भी, और तभी तुझसे लगाव बढ़ेगा। और बहू तू, जब पति इतना कमा रहा है तो नौकरी की क्या ज़रूरत है? और अगर फिर भी तुझे कमाना है तो अपना खुद का पार्लर क्यों नहीं खोल लेती? तूने ब्यूटिशियन कहीं और नौकरी करने के लिए सीखी थी क्या? मैं कोशिश करता हूँ आज जल्दी आने का, फिर हम सब बाहर एक साथ डिनर करेंगे।
ठीक है माँ, जब तक आप यहाँ हैं मैं भी ऑफिस जाना बंद कर देती हूँ ताकि आपका मन लगा रहे। इस तरह उषा अपने बेटे और बहू को एक करने में लग जाती है। समय यूं ही गुजरता है और समय के साथ निशा और विक्रम के बीच की दूरियां भी खत्म होने लगती है और उषा विक्रम से कहकर निशा के लिए छोटा सा पार्लर खुलवा देती है, जहां निशा हर समय बिजी रहती है। तो वहीं दूसरी ओर विक्रम भी अपने परिवार को पूरा टाइम और प्यार देता है, जिस वजह से निशा अपना फैसला बदल लेती है और विक्रम को भी एहसास हो जाता है कि परिवार के साथ होना कितना ज़रूरी है। एक दिन नीला और विकास रात के 11 बजे फिल्म देखकर घर में घुसते हैं।
माँ, माँ कहाँ हो आप? बेबी कहाँ है? बेबी देखो पापा आ गए।
विकास के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर उर्मिला अपने कमरे से बाहर आती है।
ये क्या बचपना है विकास, इतना चिल्ला क्यों रहे हो? रात के ग्यारह बज रहे हैं और बच्ची तुम लोगों का इंतजार करते करते कब की सो चुकी है। अब शोर मचाना बंद करो और जाकर अपने कमरे में आराम करो।
अरे माँ, अगर सो गई है तो जगा दो ना। मैं सुबह भी बच्चे से मिले बिना ही चला गया था। थोड़ी देर उसके साथ खेल लेता हूँ, फिर अपने कमरे में जाकर सो जाऊंगा।
अरे बाबा, मुझे तो बहुत थकान हो रही है। ये तीन घंटे की फ़िल्म देखते देखते मेरा तो सर दर्द होने लगता है। एक काम करो, तुम बेबी के साथ खेलो, मैं तो सोने जा रही हूँ। मेरी तरफ़ से उसे गुड नाइट बोल देना। और ये लो, ये टॉयज़, ये ना मैंने अमेरिका से मंगवाया है। <laughs> ये भी उसे दे देना। नीला टॉयज़ विकास को देकर अपने कमरे में चली जाती है।
अच्छा माँ, अब चलो आपके कमरे में चलते हैं, मैं वहीं बेबी के साथ खेल लूँगा।
अच्छा, बच्चे की इतनी ही याद आती है तो समय से घर आया करो ना। अब रात के ग्यारह बजे मैं तुम्हारे लिए बच्ची को जगा दूं ताकि फिर वो रात भर मुझे सोने ना दे। और बेटा, तुम्हारी बीवी से तो इतनी उम्मीद करना भी बेकार है कि अगर बच्ची रोने लगे तो वो अपनी नींद छोड़कर रोती हुई बच्ची को थोड़ी देर संभाल ले। वो तो लाकर मेरे कमरे में पटक देगी। क्या सही कहा ना? उसे तो बाहर से आकर एक बार बच्चे को सीने से लगाना भी याद नहीं रहा।
माँ की बातें सुनकर विकास चुपचाप जाकर अपने कमरे में सो जाता है। कहते हैं ना, समय बीतते देर नहीं लगती। इसी तरह दादी के आंचल में खेलते हुए छोटी सी त्रिशा अब दो साल की हो गई थी। अब न तो उसे माँ के दूध की जरूरत थी और ना ही गोद की। त्रिशा दादी को देखकर मम्मा मम्मा कहती और हर समय उनके सीने से लगी रहती, जिसे देखकर अब नीला के सीने पर सांप लौटने लगे थे। माँ जी, आप क्या सिखा रही है त्रिशा को? आप उसकी दादी हो ना, तो उसे दादी ही बुलवाइए ना। ये मम्मा मम्मा क्यों कहती है?
अरे बेटा, मैं तो तुझे दिखाकर ही मम्मा कहती हूँ, लेकिन वो तुझे नीला कहती है और मुझे अपनी मम्मा। इसमें मेरी क्या गलती है?
त्रिशा, कितनी बार बोला है मुझे मम्मा बोला करो। माँ को ऊँची आवाज में बोलता देख त्रिशा दौड़कर दादी की गोद में चढ़ जाती है और रोने लगती है।
अरे बहू, ये कौन सा तरीका हुआ बच्चे से बात करने का? डांटने से पहले प्यार करना तो सीख बच्चे से।
सास की बात सुनकर अब तो नीला के तन बदन में आग लग गई थी। त्रिशा को रोता देख दादी उसे गोद में लेकर घर से बाहर निकल जाती है। कुछ देर बाद नीला का गुस्सा ठंडा होता है तो वो त्रिशा को देखने घर से बाहर आती है। नीला देखती है कि त्रिशा पार्क में दादी के साथ झूला झूल रही है। त्रिशा बेबी आ जाओ, आज हम पापा के साथ घूमने चलेंगे। ओके, चलो रेडी हो जाते हैं बेटा।
नहीं, मुझे मम्मा के पास रहना है।
तभी पार्क में खड़ी औरत कहती है,
उर्मिला जी, कोई मेहमान आए हुए क्या आपके यहाँ? कौन है ये?
अरे नहीं नहीं, ये तो बहू है मेरी, त्रिशा की माँ।
ओह, हमें तो आज तक यही लगता था कि आप ही त्रिशा की मम्मा हो।
सास और पड़ोसन की बातचीत सुनकर तो नीला के गुस्से की आग में और घी पड़ गया। अरे ये सब क्या हो रहा है? माँ जी तो त्रिशा की माँ बनी घूम रही है और त्रिशा भी जब देखो मम्मा मम्मा करती रहती है। अब तो मुझे ऐसा लगने लगा है कि मैं उसकी आया हूँ और माँ जी ही उसकी माँ। खैर, पड़ोसन की बात का जवाब दिए बगैर नीला गुस्से में पैर पटकती हुई घर के अंदर आ जाती है। कुछ दिन बाद, माँ जी, दस दिनों में बेबी का सेकंड बर्थडे आ रहा है। हम सोच रहे हैं कि उस दिन एक बड़ी सी पार्टी कर लेते हैं।
हाँ, दुनिया को दिखाना भी तो है कि तुम दोनों बेटी से कितना प्यार करते हो। <laughs> मुझे सब याद है। पहले बर्थडे के समय तुम दोनों को अपनी गोवा की छुट्टियां मनाने से फुर्सत ही कहाँ थी जो तुम बच्चे का बर्थडे मनाते। खैर मुझे क्या।
बर्थडे पार्टी में विकास त्रिशा को गोद में लेकर केक कटवाने लगता है। तभी त्रिशा जोर जोर से रोने लगती है।
छोड़ो मुझे, मुझे मम्मा के पास जाना है, छोड़ो।
बच्ची के मुंह से ऐसी बात सुनकर नीला उसके पास आ जाती है। अच्छा ठीक है, आओ मम्मा की गोदी में आ जाओ।
नहीं, तुम नीला हो, मुझे अपनी मम्मा चाहिए।
नीला समझ गई थी कि वो अपनी दादी को वहां पर बुलाना चाह रही है। <laughs> वो क्या है ना, अभी दादी बोलना सीखी नहीं है ना, इसलिए दादी को ही माँ कहती है। <laughs> अच्छा अच्छा, रो मत बेटा, अभी बुलाते हैं दादी को। दादी उर्मिला को देखकर त्रिशा खुश होकर उनके पास चली जाती है और उनकी गोद में ही केक काटती है। आज तो नीला को बहुत ही छोटा महसूस हो रहा था। उसकी अपनी बेटी ने इतने मेहमानों के सामने उसे माँ मानने से इनकार कर दिया था। वो मन ही मन अपनी सास उर्मिला को इन सब बातों के लिए जिम्मेदार मान रही थी। देख रहे हो विकास, तुम तुम्हारी मम्मा क्या कर रही है? अरे हमने उन्हें गांव से यहाँ पर इसलिए बुलाया था ताकि बच्चे की परवरिश में वो हमारी थोड़ी मदद कर सके, लेकिन वो तो त्रिशा की माँ ही बनकर बैठ गई। वो तो त्रिशा पर ऐसे हक जमाती है जैसे कि वही उसकी माँ हो। अरे उसे मैंने पैदा किया है, मैंने, मैं उसकी माँ हूँ।
तुम बेकार की बातें क्यों सोच रही हो नीला? माँ ऐसा कुछ नहीं कर रही, वो तो बस हमारी बच्ची को लाड़ प्यार से पाल रही। अब इसमें भी तुम्हें दिक्कत हो रही है क्या?
तुम अंधे हो माँ के प्यार में, तुम्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन मैं अंधी नहीं हूँ, मुझे सब साफ साफ दिखाई दे रहा है। अरे उन्हें शर्म नहीं आ रही है बुढ़ापे में एक छोटी सी बच्ची से माँ बुलवाते हुए?
नीला, तुम बहुत ज्यादा ही सोच रही हो। देखो, ये बात तुम भी अच्छे से जानती हो कि माँ ने त्रिशा के लिए कितना कुछ किया है, बस इसीलिए त्रिशा को माँ से थोड़ा ज्यादा लगाव है।
बस बहुत हो गया, अब तुम अपनी माँ से कहो कि अपना बोरिया बिस्तरा बांधे और गांव चली जाए। मुझे अब उनकी शक्ल भी नहीं देखनी। अगर वो थोड़े दिन और इस घर में रही ना तो वो पूरी तरह से मेरे बच्चे को अपने काबू में कर लेगी। नीला की झगड़ा करने की आवाज कमरे से बाहर जाने लगी थी। ये सुनकर सास उर्मिला उनके कमरे में आती है।
बेटा नीला, मैंने सब सुन लिया है। मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ कि तुम्हारे मन में क्या चल रहा है, लेकिन बेटा तुमने कुछ कम गलतियां नहीं की, और इस तरह से देखा जाए तो ये सब जो तुम्हारे साथ हो रहा है ना, तुम वाकई उसके हकदार हो।
देखा देखा विकास, तुमने तुम्हारी माँ क्या बोल रही है?
अरे ये क्या देखेगा, विकास कौन सा कम है? पिछले दो साल में तुम दोनों ने अपनी बच्चे के साथ कितना समय बिताया है जो आज तुम्हें बच्चे के माँ बाप बनने की याद आ गई। जिस समय तुम्हारी बच्ची को तुम्हारी सबसे ज्यादा जरूरत थी, तुमने हमेशा उससे अपना पल्ला झाड़ना चाहा। ना तुमने कभी उसे अपना दूध पिलाया, ना कभी सीने से लगाया। रात में तुम्हारी नींद खराब ना हो इसलिए तुमने कभी उसे अपने पास सुलाना तक जरूरी नहीं समझा।
तुम्हारी बच्ची कब बीमार हुई, कब रात भर नहीं सोई, तुम जानती हो? बच्ची थोड़ी बड़ी हो गई, तुमने ऑफिस ज्वाइन कर लिया और उसके बाद तुम देर रात तक पार्टियां करते रहे, फिल्में देखते रहे। कभी तुम्हारे मन में ख्याल आया कि घर पर तुम्हारी नन्ही सी बच्ची तुम्हारा इंतजार कर रही होगी? पता नहीं उसने खाना खाया होगा या नहीं, कहीं रो तो नहीं रही या सो पा रही है या नहीं। क्या कभी ऐसा ख्याल मन में आए? नहीं आए ना। जो बच्चा पूरा पूरा दिन माँ बाप को देखे बिना बिताएगा उसे माँ बाप कैसे याद रहेंगे, बोलो? और बहू तो क्या बोल रही थी, अपनी माँ को गांव भेज दो। <laughs> ठीक है, चली जाती हूँ गांव, लेकिन एक बात याद रखना, अगर मैं गांव चली गई ना तो कल को जो आया तुम रखोगी, तुम्हारी बेटी उसे माँ कहने लगेगी, क्योंकि माँ बनने के लिए तुम्हारे पास तो समय ही नहीं है बेटा।
वो माँ, तुम हमेशा त्रिशा के पास रहती थी ना, तो हम भी बेफिक्र होकर बाहर चले जाते थे, वरना ऐसी कोई बात नहीं है कि हमें त्रिशा से प्यार नहीं है।
बेटा, मैंने जो त्रिशा के लिए किया है मैं उसका एहसान नहीं जता रही हूँ, वो मेरी पोती है। मैंने जो भी किया अपने दादी होने का फर्ज निभाने के लिए किया। लेकिन एक बात याद रखना, चाहे दादी हो या कोई आया, एक माँ की जगह कोई नहीं ले सकता। एक बच्चे के लिए उसकी माँ वही है जो उसे सीने से लगाती है, दूध पिलाती है, उसके नखरे उठाती है, उसे गोद में लेकर सुलाती है, जो उसकी तकलीफ में रात रात भर जागती है। क्या तुमने इनमें से कोई भी काम किया? किसी और पर दोष लगाने से पहले अपने गिरेबान में झांक कर देखना अच्छा होता है बेटा। बाकी तुम्हारे घर में रहने में मेरा कोई स्वार्थ नहीं है। टिकट करा दो मेरी, मैं कल ही अपने गांव चली जाऊंगी।
माँ की बात सुनकर जैसे विकास और नीला की आंखों पर लगा पर्दा झटके से उतर गया था। मुझे माफ कर दीजिए माँ जी, आपके निस्वार्थ प्रेम पर मैंने शक किया। ठीक है, मैं जॉब छोड़ देती हूँ, अब से मैं त्रिशा के साथ घर में ही रहूंगी।
बेटा, तुम्हें नौकरी छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब तुम घर में नहीं रहोगे उस समय त्रिशा का ध्यान रखने के लिए मैं हूँ। लेकिन ऑफिस से घर आने के बाद एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि अब तुम्हारा एक बच्चा भी है जिसके लिए माँ बाप उसकी पूरी दुनिया होते हैं। इसलिए सारी दुनिया एक तरफ और तुम्हारा बच्चा एक तरफ, समझ गए?
माँ की बात सुनकर विकास और नीला माँ के गले लग जाते हैं। एक बड़े शहर में राजेश अपनी पत्नी नीतू और बेटे टिंकू के साथ रहता है। एक दिन नीतू सोफे पर बैठकर टीवी देख रही होती है कि तभी राजेश खुशी से दौड़ा दौड़ा आता है। अरे क्या बात है, कोई लॉटरी लग गई है क्या जो इतना खुश होकर दौड़े चले आ रहे हो?
अरे तुम भी ना हमेशा उल्टी बात करती हो।
अच्छा अच्छा, क्या हुआ बताइए, मेरे लिए कुछ खरीद कर लाए हो क्या?
तुम ना पहले अपने सवाल बंद करो। गांव से माँ और दीदी आ रही हैं।
क्या?
नीतू के हाथ से टीवी का रिमोट छूट जाता है।
अरे क्या हुआ, तुम इतना परेशान क्यों हो गई?
तुम उनको फोन करके मना कर दो कि यहाँ ना आए। अरे मुझसे किसी का काम नहीं होने वाला। हाँ।
अच्छा, अगर तुम्हारी माँ यहाँ आती है तब तो मैं कुछ नहीं कहता।
हाँ हाँ दे दीजिए मुझे ताने, लेकिन मेरी माँ यहाँ बसने नहीं आती। तुम्हारी माँ बहन छुट्टी बिताने मुंह उठाकर यहाँ आ जाती है।
ठीक है, मना कर देता हूं मैं। वैसे मुझे माँ बता रही थी कि वो अपना एक बॉक्स लेकर आ रही है जो माँ को मेरी दादी ने दिया था और अब वो तुमको देना चाहती थी, लेकिन कोई ना, मैं मना कर देता हूँ।
अरे रुको रुको, वो हमारी माँ है, हमारे पास नहीं आएंगी तो कहाँ जाएंगी? जाओ तुम पहले ही उन्हें लेने स्टेशन चले जाओ, मैं ना उनकी खूब सेवा करूंगी, आखिर इकलौती बहू जो हूँ। <laughs> राजेश मन ही मन मुस्कुराते हुए वहां से चला जाता है। वो माँ और बहन को लेकर घर आ जाता है। नीतू पूजा की थाली लेकर आ जाती है।
क्या बात है राजेश, बहू तो बिल्कुल ही बदल गई है। आज तो हमारी पूजा हो रही है।
लेकिन इस पूजा का फल तो मुझे मिलेगा जब इसको पता चलेगा कि माँ के पास ऐसा कोई बॉक्स नहीं है।
नीतू पूजा करके दोनों को अंदर ले जाती है। माँ जी, आप इतने दिनों बाद क्यों आती हो? अरे जल्दी जल्दी आया करो ना। और दीदी आप तो आती ही नहीं हो। क्या भाभी, एक साल में चार बार तो आ जाती हूँ और एक महीना रह कर भी जाती हूँ। चलो कोई नहीं, अगर आप कहती हो तब और भी जल्दी जल्दी आया करूंगी।
अरे नीतू, खुद को कंट्रोल कर यार, तू लालच के चक्कर में आफत गले में डाल रही है।
<laughs> हाँ दीदी कोई नहीं, जब आपको टाइम मिले ना, हाँ तभी आ जाया करो। हम्म।
अब इनके लिए कुछ खाने को भी लाओगी या बातें ही बनाती रहोगी?
<laughs> मैं तो इनके आने की खुशी में भूल ही गई। <laughs> हाँ अभी लेकर आती हूँ। नीतू उनको नाश्ता कराती है। अगली सुबह नीतू सो रही थी तभी।
बहू, ओ बहू, तू अभी तक उठी नहीं है। सुबह के सात बज गए हैं।
पहले कितना चैन से सोती थी, इन्होंने आकर मुझे फिर नौकरानी बना दिया। एक बार वो बॉक्स मिल जाए बस, फिर देखना कैसे छुट्टी करती हूँ इन दोनों माँ बेटी की।
तुझे काम नहीं करना क्या? राजेश ऑफ़िस कब जाएगा? टिंकू स्कूल कब जाएगा? और मुझे भी मेरी चाय नहीं मिली है अभी तक।
माँ, काम वाली नहीं आई क्या अभी तक?
हाँ आई थी, लेकिन मैंने उसे भगा दिया।
है? क्यों?
अरे मेरा बेटा कमाने जाता है और उसकी इतनी मेहनत की कमाई से हर महीने दस हज़ार रुपये तो काम वाली को दे देती है। अरे खुद से काम करे तो पता भी चले कि पैसे कैसे कमाए जाते हैं। आज के बाद कोई भी काम वाली इस घर में नहीं आएगी।
माँ जी, आप मेरे घर के फैसले कैसे ले सकती हैं? मुझे बहुत ज़्यादा काम होता है और मैं इतना सारा काम नहीं कर सकती हूँ। और अब तो आप दोनों भी आ गए हो। माँ देखो, भाभी की आँखों में पहले दिन ही हम खटकने लगे हैं।
हाँ चलो चलते हैं यहाँ से।
अरे मेरी खजाने की पोटली जा रही है, अभी तो मुझे बॉक्स भी नहीं मिला है। रोक नीतू, इन दोनों को रोक ले।
माँ जी, आप तो फालतू में ही गुस्सा कर रही हो। मेरा वो मतलब नहीं था। आ जाओ, अंदर आ जाओ, सारा काम कर लूँगी मैं। अब रात दिन नीतू घर के काम में लग जाती है और सास ननद की सेवा भी खूब अच्छे से करती है। अरे कितने दिन हो गए हैं, लेकिन आपकी माँ जी ने अभी वो बॉक्स मुझे नहीं दिया।
अरे दे देंगी ना आराम से, इतने भी क्या जल्दी है।
मुझे ना उस बॉक्स को देखना है कि क्या है उसके अंदर।
अबे यार, अब कैसे समझाऊं इस लालची औरत को।
तभी बाहर से आवाज़ आती है।
बहू, मेरे कपड़ों पर प्रेस नहीं हुई अभी, जल्दी से कर, मुझे नहाना है।
देखो, तुमने मुझे नौकरानी बना दिया है और तुम्हारी माँ है कि वो बॉक्स मुझे दे ही नहीं रही। अब तो मैं उनसे मांग ही लेती हूँ।
अरे नहीं नहीं, तुम उनसे कुछ मत मांगना, रुको मेरी बात सुनो।
माँ जी, पहले आप मुझे वो बॉक्स दीजिए।
कौन सा बॉक्स?
अरे वही बॉक्स जो आपको आपकी सास ने दिया था और अब आप मुझे देना चाहती हो।
बवाल हो गया यार, अब तो यहाँ से भाग।
मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, मेरे पास ऐसा कोई बॉक्स नहीं है। तुमसे ऐसा किसने कहा?
अच्छा, तो ये सारी प्लानिंग राजेश जी की थी कि मुझे नौकर बनाकर रख दिया। अभी बताती हूँ इनको। नीतू राजेश को फोन मिलाकर खूब बुरा भला सुनाती है। इन सबने मिलकर मेरे साथ खेल बहुत खेल लिया, अब मेरी बारी है। टिंकू बेटा, मार्केट सब्जी लेने चलोगे ना?
ठीक है मम्मा।
नीतू टिंकू के साथ मार्केट जाती है और डॉक्टर की दुकान के सामने गिर जाती है।
मम्मा अब ठीक हो?
अरे बेटा, तू घर जाकर पापा को बुला ला। टिंकू अपने पापा को बुलाने घर दौड़कर जाता है। नीतू डॉक्टर से कहती है, डॉक्टर साहब, मेरे पति आने वाले होंगे, आप मेरी पट्टी बांध दीजिए और उनसे कह देना कि मेरी याददाश्त जा चुकी है।
अरे पर बहन जी आप तो ठीक है, फिर मैं ऐसा क्यों बोलूं?
आपकी चाय पानी का जुगाड़ हो जाएगा डॉक्टर साहब।
<laughs> अरे ठीक है बहन जी, अभी रिपोर्ट बना देता हूँ।
तब तक राजेश भी आ जाता है और डॉक्टर अपनी रिपोर्ट बना देता है।
क्या हुआ डॉक्टर साहब?
इनके सिर में चोट लगने की वजह से इनकी याददाश्त जा चुकी है और अब इनको बेड रेस्ट बहुत जरूरी है।
राजेश नीतू को लेकर घर आता है और अपनी माँ और बहन को बताता है कि अब से काम उन दोनों को ही करना होगा।
अरे ऐसे कैसे काम करना होगा, इसकी याददाश्त ही तो गई है ना, लेकिन काम तो कर ही सकती है।
भाभी, आपको कुछ याद नहीं है क्या? सच में? कौन भाभी, कौन ननद, कौन हो तुम सब और मुझे यहाँ क्यों उठा लाए हो?
नीतू, तुमने मुझे पहचाना?
अब ये नीतू कौन है और कौन है तू?
राजेश बेटा, मैं कह रही थी कि तेरे पिताजी का फोन आया था, तो हम दोनों को भी अभी जाना होगा।
माँ, आप दोनों हमें ऐसी हालत में छोड़कर कैसे जा सकते हो?
<laughs> क्या करे बेटा, जाना बहुत जरूरी है।
राजेश की माँ और बहन दोनों घर से भाग जाते हैं। तभी डॉक्टर घर आ जाता है।
अरे बहन जी, मैंने आपके मन मुताबिक रिपोर्ट बना दी थी, लेकिन आपने चाय पानी का जुगाड़ तो कराया ही नहीं। यदि आप अपना बजट और बढ़ा लें तो मैं दूसरी बीमारियां भी उसमें जोड़ दूंगा।
क्या तुम नाटक कर रही थी?
जी हाँ, जिस स्कूल में तुमने नाटक करना सीखा था, मैं वहां की प्रिंसिपल रह चुकी हूँ। पहले तुमने खेला और अब मैं खेल गई। <laughs> बहुत आसान है।
अरे मेरा तो कुछ करिए जुगाड़।
अरे जूता कहाँ है रे मेरा?
डॉक्टर जान बचा के वहां से भाग जाता है।